मेरे प्रिय आत्मन, सहज योग में आज मीरा का एक पद लेने जा रहे हैं। मीरा का जन्म चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ और पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी तक मीरा राजस्थान की धरती पर और बाद में वृंदावन में अपना गीत गाती रही। मीरा पूरी नारी जाति के लिए एक आशा है। मीरा के बाद अब हर नारी यह सोच सकती है कम से कम कि वो प्रभु को पा सकती है। इसलिए अधिकतर भारतवर्ष में लड़कियों का नाम मीरा रखा जाता है। उसमें माता पिता की एक आकांक्षा होती है कि मेरी लड़की मीरा की तरह हो जाए। लेकिन जब मीरा भक्त हुई, उसने बड़े साहस से संसार की चुनौतियों का मुकाबला किया और भक्ति के मार्ग में जो भी बाधाएं आईं उन सारी बाधाओं को पार किया। इसलिए मीरा को मैं कहता हूँ कि एक आशा का प्रतीक है सारे भक्तों के लिए, सारी नारी जाति के लिए विशेषकर। कहती है मीरा, आ जइयो आ जइयो गोविन्दा म्हारे महल में। पुकार रही है, जैसे भक्त पुकार देता है कि हे गोविंद मेरे महल में आ जाओ। और जब मीरा कहती है मेरे महल में आ जाओ, तो मीरा का महल कहीं बाहर नहीं है। मीरा का महल उसके हृदय में है, उसके निराकार में है, उसके अभ्यंतर में है। आ जइयो आ जइयो गोविन्दा म्हारे महल में, मेरे निराकार के महल में आ जाओ। और निहारो थारी बाट लड़ी, कहती कि मैं रास्ता देख रही हूँ, मैं बाट देख रही हूँ कि किस मार्ग से तुम आते हो, कैसे आते हो। सच कहो तो सुमिरन एक इंतज़ार है, सुमिरन एक प्रतीक्षा है और समाधि मिलन है। सुमिरन करते करते ही समाधि घटित हो जाती है। उसी बात की ओर इशारा करती है। मीरा के पदों में साधना के बड़े गहरे सूत्र हैं। सामान्यतः हम उसको पढ़ते हैं और सोचते हैं कि केवल विरह की पुकार है, केवल काव्य है, तो काव्य नहीं है। मीरा के पदों में साधना के बड़े ही गहरे सूत्र हैं। जब वो कहती है कि आ जाओ गोविंद, हम तुम्हारा रास्ता खोज रहे हैं, रास्ता देख रहे हैं, निहार रहे हैं तुम्हें, तो साधना का सूत्र दे रही है कि इंतज़ार कहाँ कर रही है, निराकार में जा कर के कर रही है, सुमिरन में उसका इंतज़ार कर रही है, समाधि की प्रतीक्षा कर रही है। कहती है आ जइयो आ जइयो गोविन्दा म्हारे महल में और निहारो थारी बाटलरी खड़ी जी मारे आ जइयो। तुम्हारा रास्ता देख रही हूँ, रास्ते में खड़ी हूँ। और रास्ते में खड़ी होने का मतलब सुमिरन में जीना है। और मिलन क्या है? समाधि ही मिलन है, जिसके लिए मीरा अन्यत्र कहती है, मारो जन्म मरण को साथी, थाने नहीं बिसरू दिन राती। हे गोविंद, तुम मेरे जीवन के साथी हो, तुम मेरे महाजीवन के साथी हो, और तुम्हें मैं दिन हो कि रात हो, कभी भी बिसार नहीं पाती। हर सांस सांस में तुम्हारी याद बसी हुई है। तुम देखा बिन कल न पड़त है, जानत मेरी छाती। मेरा हृदय ही जानता है कि तुम्हें देखे बिना, तुम्हें निहारे बिना, तुम्हारे सुमिरन के बिना मुझे जरा भी कहीं दिल नहीं लगता है, जरा भी चैन नहीं मिलती है। और ऊंची चढ़ चढ़ पंथ निहारू, जैसे तुम किसी का इंतज़ार करते हो, दूर से आ रहा है तुम्हारा प्रियतम, तो क्या करते हो? टीले पर चढ़ जाते हो, वृक्ष पर चढ़ जाते हो कि आ रहा है, नहीं आ रहा है। लेकिन मीरा का टीला कहाँ है? मीरा का वह ऊंचा वृक्ष कहाँ है? बस उसका भीतर का गगन मंडल ही है, वो आज्ञा चक्र ही है जहाँ से वो निहार रही है। ऊंची चढ़ चढ़ पंथ निहारू, वो आज्ञा चक्र पर जाकर के, वह जो दशम द्वार है वहाँ जाकर के प्रियतम का इंतज़ार करना पड़ता है। और रोए आँखियाँ राती, और रोते रोते बस आंखें लाल हो गई हैं। इतनी पीड़ा, इतना दर्द, इतनी विरह पैदा हो जाती है एक भक्त को, उसकी चर्चा कर रही है। और कहती है कि देखो गोविंद, अगर तुम रात भर नहीं आए तो मैं सुबह क्या करूंगी, उसकी वो इशारा करती है, तन का त्यागूं कापड़ा जी उगमते पर भात। यह जो रात की प्रतीक्षा है, अगर रात में तुम नहीं आए, अगर नहीं हमारी समाधि लगी, हमारा मिलन तुमसे नहीं हुआ, तो ये राजसी ठाट बाट ये सब छोड़ करके बस तुम्हारे लिए हम चल देंगे। भक्तों का सुख प्रभु के मिलन में है। राजसी ठाट बाट हो कि आभूषण पहनना हो, ये भक्तों का सुख नहीं है। भक्तों का सुख तो प्रभु के मिलन में है, जिसके लिए गुरु अर्जुन देव जी कहते हैं, तू मेरी ओट बल बुध धन तुम ही, और तुम ही मेरे परिवार। कहते हे गोविंद, तुम ही मेरे सहारे हो, तुम ही मेरे बल हो, तुम ही मेरी बुद्धि हो, तुम ही मेरे धन हो और तुम ही मेरे परिवार हो। जो तुम करहु सो भल हमरे। हे गोविंद, अपनी अब कोई चाह नहीं रही, मुझे तो पता ही नहीं है मेरे लिए क्या अच्छा है, मेरे लिए क्या बुरा है, मेरे लिए क्या अनुकूल है, मेरे लिए क्या प्रतिकूल है। जो तुम करते हो वही हमारे लिए अनुकूल है। और पेख नानक सुख चरनारे, नानक देव जी कहते हैं गुरु अर्जुन देव जी के माध्यम से कि बस तुम्हें निहारना, तुम्हें देखना, यही मेरा सुख है। कहती है मीरा, खड़ी ज्योति राह में जी और सतगुरु पोछे आई। और एक बात याद रखना, जब भक्त सतगुरु शब्द कहता है तो उसके दो अर्थ हैं, कहीं उसका अर्थ गोविंद है और कहीं उसका अर्थ पूरा गुरु है। और यहाँ मीरा जब सतगुरु कहती है तो उसका अर्थ गोविंद है। कहती है खड़ी ज्योति राह में जी, मैं राह में खड़ी हूँ, मैं सुमिरन में खड़ी हूँ, मैं सुमिरन में तुम्हारी प्रतीक्षा कर रही हूँ। और सतगुरु पोछे आए, गोविंद कब आए, सतगुरु गोविंद कब आए और मेरी सुधि ले। जिसके लिए कबीर साहब कहते हैं, तलफै बिन बालम मोर जिया, मुझे प्रियतम के बिना एकदम मेरा दिल तड़पता है। और दिन नहीं चैन रात नहीं निंदिया, दिन को चैन पड़ता है न रात को नींद आती है। और तलफ तलफ के भोर किया, और ऐसे ही तड़पते तड़पते करवटें बदलते बदलते भोर हो जाती है। और नयन थकित भय पंथ न सूझे, आंखें निहारते निहारते थक जाती है, अब तो रास्ता भी नहीं दिखाई पड़ता। और साईं बेदर्दी सुध न लिया, लेकिन मेरा गोविंद मेरा प्रियतम मेरी सुध कब लेगा भला। कहे कबीर सुनो भाई साधो, हरो पीर दुख जोर किया। कहते हैं कि साधुओं मैं क्या बताऊं, अब गोविंद से यही प्रार्थना है मेरी पीड़ा जल्दी हरो, क्योंकि अब यह दुख यह वेदना अब सही नहीं जाती। कहती है मीरा कि तन का त्यागूं कापड़ा और जी उगनते प्रभात खड़ी ज्योति राह में जी सदगुरु पोछे आए। और जल्दी से मेरी आके सुधी लो, और आ जाओगे तो मैं क्या करूंगी। देखो भक्तों की बात है, जब आओगे तो क्या करूंगी, भेंट के लिए क्या करेगी। पियालो लियो हाजिर खड़ी जी, मैं प्रेम का प्याला लिए हुए बस रास्ते में खड़ी हूँ। देखो कितना विश्वास है, कितना भरोसा है भक्त को कि मैं भगवान को बुलाऊं और भगवान ना आए। पहले ही से पूरा इंतजाम करती, प्रेम का प्याला लिए तुम्हारे स्वागत के लिए मैं खड़ी हूँ। जिसके लिए मीरा अन्यत्र कहती है, तुम पलक उघाड़ो दीनानाथ, हूँ हाजिर नाजिर कब की खड़ी। मैं तुम्हारे इंतज़ार में, तुम्हारी प्रतीक्षा में खड़ी हूँ, तुम पलक उघाड़ो। देखो यहाँ भी साधना का सूत्र दे रही है, मेरी दिव्य दृष्टि को खोलो, मेरे शिव नेत्र को खोलो, मेरे आज्ञा चक्र को जागृत कर दो, ताकि तुम आओगे भी तो मुझे पता कैसे चलेगा कि तुम आए। जब तक तुम मेरी दिव्य दृष्टि को खोलोगे नहीं तब तक तुम आ भी गए तो मैं जानूंगी कैसे। तो ये जिम्मेवारी भी तुम्हारी है कि मुझे दिव्य दृष्टि दो कि तुम अगर आ जाओ तो मैं देख सकूँ तुमको, निहार सकूँ तुमको। कहती है मीरा, साधु हमारी आत्मा जी और हम साधुन की देह। ये मीरा के पदों में एक अद्भुत बात है कि मीरा ने साधुओं को, संतों को बड़ी गरिमा दी है। कहती है कि साधु तो मेरा जीवन है। यही तो उसके परिवार वाले कहते थे कि तुम संत रविदास से मत मिलो, तुम साधुओं से मत मिलो, जो करना है घर में बैठ करके करो। लेकिन मीरा कहती कि नहीं, कैसे छोड़ दें, वे तो हमारी आत्मा है। तुम ऐसा कह रहे हो, साधुओं को छोड़ने के लिए जो तुम कह रहे हो, ऐसा मानो कि तुम कह रहे हो तुम अपनी आत्मा को छोड़ दो, तो कोई आत्मा कैसे छोड़ेगा। जिसके लिए मीरा अन्यत्र कहती है, साध संग बैठ बैठ लोक लाज खोई, और भगत देख राजी हुई जगत देख रोई। कहती है मुझे अब लोक लाज की कोई चिंता नहीं। लोग कहते रहे कि चित्तौड़ की रानी और धूल फाँक रही है, रास्ते की खाक छान रही है और साधुओं के पीछे पागल हो है, दीवानी है, लोग जो कहना हो कहे, लेकिन मीरा कहती है भगत देख राजी हुई जगत देख रोई। जब मैं संतों को देखती हूँ तो खुश हो जाती हूँ, लेकिन संसार को देखती हूँ तो दुखी हो जाती हूँ। कहती है मीरा, रोम रोम में रम रही जी ज्यों बादल में मेह, और सूरत हरि नाम से लगी जी, कहता है कि मेरे रोम रोम में प्रभु रमा हुआ है, जैसे बादलों में पानी है ऐसे ही मेरे रोम रोम में प्रभु है। और सूरत हरि नाम से लगी जी, और मेरी सुरति, मेरा ध्यान, मेरा सुमिरन हमेशा प्रभु से लगा रहता है। जिसके लिए मीरा अन्यत्र कहती है, सूरत निरत का दीवला संजोया और मनसा पूरन बात। देखो साधना का कितना गहरा सूत्र दे रही है। कहती है सूरत और निरत, और ये दो शब्दों में करीब करीब पूरा अध्यात्म आ जाता है। सुरति कहते हैं ओंकार के श्रव्य रूप में ध्यान लगाने को, ओंकार की जो झनकार हो रही है उसमें ध्यान लगाना सुरति है, और ओंकार का प्रकाश जो भीतर फैला हुआ है उसमें ध्यान लगाने को निरति कहती है। कहती है कि सुरत निरति का दिवला संजाया, मैंने सुरति और निरत का दिया सजा लिया है, और मनसा पूरन बाती, और अपनी चेतना को मैंने बाती बना लिया है, और अगम घाणी का तेल सिंचाया, और जो तेल उसमें दीप में रखा है अगम घाणी का है। अगम कहते हैं गोविंद को, गोविंद की घाणी का तेल चुआ करके मैंने उसमें रखा हुआ है। और बाल रही दिन राती, और दिन रात ऐसा दीपक मैं जलाती हूँ, और उस दीपक को जला करके मैं गोविंद की प्रतीक्षा करती हूँ। कहती है मीरा, मीरा हरि की लाडली जी, तुम मीरा के श्याम। बस हम दोनों के बीच और कोई नहीं, मैं तुम्हारी प्रियतमा हूँ, तुम मेरे प्रियतम हो, मैं तुम्हारी लाडली हूँ, तुम मेरे गोविंद हो, और हम दोनों के बीच अब कोई नहीं है। ऐसा प्यार, ऐसा सघन प्यार मीरा महसूस करती है कि परम एकांत में जाकर के वह गोविंद के साथ एकत्व महसूस करती है। जिसके लिए जगजीवन साहब कहते हैं, तुम सो मन लागो है मोरा, हम तुम बैठे रही अटरिया, भला बना है जोड़ा। और इसमें नारी और पुरुष का सवाल नहीं है, जितने भी भक्त हैं अपने को नारी और परमात्मा को पुरुष मानते हैं। जगजीवन साहब इतने बड़े संत, और कह रहे हैं तुम सो मन लागो है मेरा, हे गोविंद तुमसे मेरा मन लग गया है, और हम तुम बैठे रही अटरिया। और वो अटरिया कहाँ है? भीतर के निराकार, भीतर के गगन मंडल में है। कहते हैं निराकार में हम और तुम दोनों बैठ गए हैं और बड़ा मज़ा आ रहा है, भला बना है जोड़ा, बड़ा ये जोड़ा बड़ा फब रहा है। कहती है मीरा, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, दर्शन देव मारे राम। हे गोविंद तुम ही मेरे सर्वस्व हो, तुम मुझे दर्शन दो। और सुरत निज नाम से लगी रही, और मेरी सुरति, मेरा ध्यान बस उस ओंकार में लगा हुआ है। ओंकार के श्रव्य रूप में, ओंकार के दृश्य रूप में, ओंकार के निनाद में, ओंकार की झनकार में, ओंकार के आलोक में मेरा ध्यान लगा हुआ है। सच कहो तो ये सुरति और निरति, इसकी कला आ जाए, किसी प्यारे गुरु से, किसी पूर्ण गुरु से मिलो, सुरति को जानो, निरति को जानो, और दोनों पंखों से परमात्मा के आकाश में उड़ान भरो, यही सहज योग है। हरिओम तत्सत।
Knowledge.